नमस्कार दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। नए साल की नई शुरुआत करते हैं। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा समर्सिबल मोटर के बारे में, ठीक है, कि समर्सिबल मोटर जो होती है, कई बार होता क्या है, जो उसकी प्रॉब्लम्स हैं, मैंने कई वीडियोस डाली हैं, वाइंडिंग की डाली हैं, मोटरों की काफ़ी सारी वीडियो डाली, लेकिन अब सोचा कि कुछ ऐसी वीडियो बनाई जाए जिससे आपका जो कन्फ्यूजन है वो दूर किया जा सके। कुछ सवालों के जवाब या कई सारे मुझे कमेंट भी आते हैं, तो आज मैं आपको बता रहा हूँ, मोटर है समर्सिबल की, कई बार होता क्या है कि उसका एक तार जल जाता है, सिर्फ एक तार जल जाता है, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या करना है, मोटर चलेगी या ना चलेगी, उसको जोड़ दें तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। देखिए, सबसे पहले बताता हूं सिंगल फेज समर्सिबल मोटर के बारे में। एक मोटर है जो कि सिंगल फेज की है। सिंगल फेज की जो मोटर है, ये मान लीजिए मोटर है सिंगल की, तो इसमें टोटल तीन तार बाहर आते हैं आर वाई बी, ठीक है। अंदर से बता रहा हूं मैं, अंदर से वाइंडिंग का एक तार मान लीजिए कट गया है, ठीक है, ये तार है, ये बीच से टूट गया है, बाकी वाइंडिंग सही है मोटर की, तो उसको डायरेक्ट जोड़ के मोटर को कभी भी फिट नहीं करना चाहिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो हो सकता है कि इस तार के अलावा कहीं और भी कट हो या फिर मोटर आपकी शॉर्ट हो रही हो। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, इस तार को जोड़, जोड़ने के बाद मोटर तो चल जाएगी अगर और जगह दिक्कत नहीं है। अगर और जगह दिक्कत हुई तो फिर बाद में एक बार मान लीजिए कहीं पर शॉर्ट आ रही है मोटर और आपने इस तार को जोड़कर चला दिया मोटर को, इसको पूरा करके चला दिया सर्किट को, कच्चा रबड़ इस पे लगा के, तो मोटर तो चलेगी, लेकिन आपको पहले शॉर्ट देखना है। अगर शॉर्ट हुई तो मोटर ज़्यादा दिन नहीं चलेगी। तो शॉर्ट कैसे देखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको मेगर मीटर की आवश्यकता होगी या फिर एनालॉग मीटर है जो पुराना, जो टीवी रिपेयरिंग वगैरह में कार्य करता है, उसका आप यूज कर सकते हो, नो प्रॉब्लम, इससे भी टेस्टिंग उतनी ही आएगी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, मोटर जो होती है, जो सिंगल फेज की मोटर होती है, बाहर तीन तार निकले होते हैं, लेकिन अंदर से, मोटर के अंदर से चार तार होते हैं, ठीक है, चार तार अंदर से होते हैं, दो रनिंग के होते हैं, दो स्टार्टिंग के होते हैं। इन चारों तारों में से एक स्टार्टिंग का लेके एक रनिंग का लेके तो आपस में भिड़ाया जाता है और दो तार सीधे निकाले जाते हैं रनिंग स्टार्टिंग के। तो आप एक काम करिए, पहले जो रनिंग स्टार्टिंग के जो अंदर के जो तार हैं उनको अलग कर दीजिए, मतलब चारों तारों को आप अलग कीजिए, रनिंग वाले को अलग कीजिए, स्टार्टिंग वाले को अलग कीजिए। पहले तो आप अपने उस तार को चेक कीजिए, ठीक है। पहले तो आप उस तार को अपने को जोड़िए जो कटा हुआ है, फिर उसको जोड़ने के बाद उस मोटर की रनिंग के अंदर शॉर्ट आ रहा है नहीं आ रहा है वो देखिए, या फिर स्टार्टिंग में आ रहा है नहीं आ रहा है। मान लीजिए रनिंग में शॉर्ट है दस परसेंट, स्टार्टिंग में शॉर्ट नहीं है, ठीक है। ये कई बार क्या होता है कि स्टार्टिंग के अंदर शॉर्ट होता है, रनिंग के अंदर शॉर्ट नहीं होता। अगर आपकी मोटर के अंदर दस परसेंट शॉर्ट है टोटल मिला के, तो इसका मतलब है कि आपकी मोटर चलेगी, पर यह नहीं कह सकते कि हम कितने दिन चलेगी। हो सकता है आपकी मोटर एक महीने चले या आपकी मोटर एक साल भी चल सकती है, एक साल भी आपकी मोटर चल सकती है, ठीक है। वो जो शॉर्ट है उसके ऊपर डिपेंड करती है कि वो कितनी बड़ी शॉर्ट है। अगर ये शॉर्ट दस परसेंट ही रहती है तो आपकी मोटर चलेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। हमने देखा है कि बीस बीस तीस तीस परसेंट शॉर्ट वाली मोटर भी चलती है, कई कई महीने चलती है, सालों भी चल जाती है। ये चीज़ हमने अनुभव की है। तो जो दस परसेंट का जो शॉर्ट है, अगर ये शॉर्ट दिखता है मोटर में तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अगर ये शॉर्ट बढ़ता है, दिन प्रतिदिन ये शॉर्ट बढ़ता है, जैसे कि ए, कुछ दिनों में शॉर्ट बढ़ गया, पचास परसेंट हो गया, तो मोटर आपकी जलेगी जलेगी, ठीक है। तो अपने मल्टीमीटर से आपको शॉर्ट नापना है। अगर मोटर का सिर्फ एक तार कटा हुआ है वाइंडिंग से, ठीक है, मान लीजिए सिंगल फेज की मोटर एक तार कटा हुआ है, तो उसको जोड़ के आप पहले बाकी तारों को अलग करें। उनको अलग करने के बाद फिर आप शॉर्ट देखें। अगर शॉर्ट नहीं आता है तो वेरी गुड, मोटर बिल्कुल नई की तरह चलेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी, वैसी की वैसी चलेगी जैसी नई वाइंडिंग चलती है। नई रिपेयरिंग करने के बाद जो मोटर चलती है वो की वो चलेगी। अगर दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट तक शॉर्ट आता है तो आप तो कुछ कह नहीं सकते। देखिए शॉर्ट के बारे में कोई कुछ भी नहीं कह सकता कि मोटर चलेगी कितनी, लेकिन ये कह सकते हैं शॉर्ट को देखकर कि छो-, जितना छोटा, अ, शॉर्ट आ रहा है मोटर में, ठीक है, जितनी कम क्वांटिटी यहाँ पर कंटिन्यूटी बन रही है, तो कंटिन्यूटी के ऊपर बात है कि कितना रेजिस्टेंस दिखा रही है मोटर, कितना शॉर्ट दिखा रही है, ठीक है। तो जितना कम शॉर्ट उतनी ज़्यादा चलेगी मोटर, जितना ज़्यादा शॉर्ट, जितना बड़ा शॉर्ट, उतनी कम चांसेस उसके चलने के। तो फिर ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप उसको मोटर को चलाना चाहते हो या नहीं चलाना चाहते शॉर्ट को।
तो ये तो है, हो गया तरीका। कई लोग क्या करते हैं कि मोटर को देखते हैं, खोलते हैं, अरे भाई इसका तो एक तार टूट रहा है अंदर से या कट रहा है किसी भी तरह से या जल गया है लोड के ऊपर, तो उसको सीधा जोड़ देते हैं। फिर कुछ दिन बाद फिर एक तार जल जाता है, तो उस इस तार को जोड़ें, लेकिन जोड़ने से पहले शॉर्ट को चेक करें कि मोटर के अंदर कितनी शॉर्ट है। ठीक है, ये तो बात करी मैंने सिंगल फेज की। इसी तरह से जो थ्री फेज की जो मोटर है, ठीक है, थ्री फेज की जो मोटर है उसके अंदर या तो स्टार होते हैं या डेल्टा होते हैं। उसके अंदर छह तार निकलते हैं टोटल, ठीक है, इस तरह से। तो उसका से स्टार या डेल्टा बनाया जाता है। आप सबसे पहले एक काम करें कि स्टार जो है, डेल्टा जो है, उनको अलग कर ले, काट ले। वो छः के छः तार होने चाहिए, सभी सेटों के तारों को अलग कर लें। ठीक है, समर्सिबल के छः के छः तार अलग कर लें। और फिर एक एक सेट, जो तीन सेट होते हैं मोटर के अंदर, तीन सेट, तीनों को बारी बारी अपने एनालॉग मीटर से या मैगर मीटर से नापे, चेक करें। ठीक है, अगर सही शॉर्ट नहीं आता है तो तार जो जल रहा है या टूट रहा है, जो कट रहा है, उसको आप जोड़ दें, उसको जोड़ के आप चला सकते हैं, नो प्रॉब्लम। ठीक है, अगर शॉर्ट आ रही है उसके बाद तो शॉर्ट देखनी है कितनी शॉर्ट है। अगर शॉर्ट ज़्यादा है, चालीस परसेंट है, उससे ऊपर है, तो फिर आपकी मोटर नहीं चलेगी। ठीक है, ये नहीं कह सकते कि कितनी चलेगी आपकी मोटर, हो सकता है दो चार दिन चले या पाँच दिन चले, दस दिन चले, महीनों भी चल जाए, फिर चल जाएगी मोटर। लेकिन ये तो तय है कि चलेगी इतनी शॉर्ट पे। अगर कम शॉर्ट आता है, बीस परसेंट तक है, पंद्रह परसेंट तक है, दस परसेंट तक है, तो ये हो सकता है कि मोटर आपकी ज़्यादा चल जाए। तो आपको यही है कि अगर किसी भी मोटर के अंदर कोई तार कटा हुआ मिल जाए, जला हुआ मिल जाए या ओपन मिल जाए, ठीक है, तो आपको करना क्या है, समर्सिबल मोटर के अंदर पहले सभी कनेक्शंस होते हैं, जोड़ होते हैं, जो स्टार डेल्टा होते हैं या रनिंग स्टार्टिंग के कनेक्शन को सिंगल फेस में जो भिड़ाया जाता है, उनको बिल्कुल अलग कर लें और कटे हुए तार को जोड़ें, जोड़ लें, ठीक है, और उस पर कच्चा रबड़ और टेप अच्छे से लगा दें। फिर मोटर के शॉर्ट को चेक करके फिर मोटर को कसना। ये नहीं कि आपने सीधा तार जोड़ दिया और मोटर को सीधा का सीधा कस दिया, ठीक है, ऐसे आपको भी परेशानी होगी और जो आपका ग्राहक है उसको भी परेशानी होगी। ठीक है, तो ये चीज़ आप देख लें। कई बार क्या होता है, कई सारे जो मैकेनिक होते हैं सीधे के सीधे मोटर को काट देते हैं देख के, लेकिन कई कंडीशन में क्या होता है कि मोटर सही होती है, कई बार तार ही उसका जल जाता है, टूट जाता है गर्म होके, तो उसको जोड़े, उसको देखे बिना ही सीधा मोटर को काट देते हैं कि अरे भाई ये तो पूरी की पूरी ख़राब है। तो उस चीज़ को भी आप देख सकते हो। सबसे पहले आपको देखना चाहिए कि मोटर शॉर्ट हो रही है नहीं, तार को जोड़कर।
ठीक है, इससे क्या होगा कि आपका टाइम बचेगा और मोटर तो वैसी की वैसी चलनी है, आप नई रिवाइंड करोगे तब भी वैसी चलेगी, आप उस तार को जोड़ के चलाओगे तब भी वैसी चलेगी, कोई इसमें फ़र्क नहीं आता कि पुरानी वाइंडिंग, कोई नहीं कह सकता कि नई वाइंडिंग कितनी चलेगी, कोई नहीं कह सकता कि पुरानी कितनी चलेगी। ठीक है, या शॉर्ट मोटर है वो कितनी चलेगी अपने हिसाब से कोई भी नहीं बता सकता। पर यह है कि जितना छोटा शॉर्ट है उतने ज़्यादा चांसेस होते हैं मोटर ज़्यादा चलने की, जितना बड़ा शॉर्ट उतने कम टाइम। तो ये चीज़ें थी। तो आज बस एक छोटा सा ये जो सिस्टम है तार का, तार ब्रेक का, तार ओपन का, तो ये मैंने बताया आपको। तो इससे आप मेगर मीटर ले सकते हो, आप एनालॉग मीटर से, अगर नहीं है तो एनालॉग से आप देख सकते हो। तो हमने दोनों पे मोटर को, शॉर्ट मोटर की वीडियो भी हमने बनाई थी कि मोटर कैसे चेक करें शॉर्ट है या नहीं, तो उस वो वीडियो भी देख सकते हैं। मेगर से भी हमने बता रखा है, एनालॉग से भी हमने बता रखा है। तो वीडियो कैसी लगी, अगर पसंद आई हो तो लाइक करिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।